Hi girls and beautiful ladies and also kids, welcome back in my channel, Mehdi Art and Fashion So, एक बहुत जादा demandable video के लिए आया था एक topic की मुझे महंदी के designs देखने हैं जो कि kids महंदी के design होने चाहिए So, उसी के ओपर आज मैं ये वीडियो लेके आई हूँ I wish आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगीगी So, यार काफी सारे हमारे घर में मतलब ऐसी चीज़े होती है Festival आते हैं कि हम सभी बड़े-बड़े तो सब महंदी लगा लेते हैं लेकिन बच्चे हमेशा हमें देखते हुए रह जाते हैं या फिर हम उनको जादा अच्छे से महंदी नहीं लगाते हैं So, यार जो लड़किया होती हैं घर में वो लक्षमी होती हैं और लक्षमी को भी हर festival पे आपको महंदी लगाने चाहिए लाइक अब रक्षा बंदन आ रही है या फिर जन्मास्ट में आ रही है So, ट्राइ कीजिए कि आप अपनी जो भी लक्षमी है घर की उनको भी स्ट्राइब से महंदी लगाएं So, यहाँ पर आपके लिए काफी अलग-अलग वैराइटी और डिजाइन्स लेके आई हूं मैं जो कि काफी क्यूट भी हैं, सिंपल भी हैं और बहुत अच्छे लुक देती हैं चोटे-चोटे हाथों पर So, अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके लिए जरा भी हैलफूल होगी इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर कीजिएगा Also, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक भी सब्स्ट्राइब नहीं किया है तो यार सब्स्ट्राइब कर दीजिए यार किसी भी तरह को कोई कॉश्चन माइन में आता है तो मुझसे क्लियर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में Also, अगर आपको कुछ एडवाइज लेनी है तो आप मुझसे ले सकते हैं इंस्ट्राग्राम पर मुझे मैसेज करकर मैंने अपने इंस्ट्राइडी इस वीडियो के लास्ट में आपको प्रवाइड करा दी है So, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेजिस भी कर सकते हैं So, आपको जो भी डिजाइन अच्छा लगता है उसको आप स्क्रीन शॉट के जरीए अपने पास लग सकते हैं आपके आगे भी जब आपको इस ट्राइब से महंदी लगानी हो तो आपको जादा सर्च ना करना पड़े स्क्रीन शॉट अब ले लेंगे तो आपके गैलरी में अपने आप ही सेव हो जाएगा So, I hope you will like this video, if you really do, so please like, comment, share and subscribe in this video And also don't forget to stay safe, stay healthy and stay your home Bye everyone, thank you for watching this video So, I'll see you next time I'll see you next time If you have not followed me on Instagram, so please follow me Here is my Instagram and yes also subscribe my channel, thank you so much